सल्मान खान के डैडिकेशन ने शूटिंग के दौरान कैसे किया है रान ? क्यों सल्मान ने मूवी हिट कराने के लिए घ़रवालों को मनाया ? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल सल्मान खान का शूटिंग के लिए कमिटमेंट इतना जबरदस्त होता है कि वो किसी को भी शौक कर दे और फिल्म इंगसी के लिए मिसाल बन जाए ऐसा ही हुआ है एक मूवी के दोरान सल्मान तबती हुई रेत पर नंगे बदन लेट गई और फिर गर्म रेत को अपने शरीर पर डलवाया उन्होंने ऐसे इसलिए किया ताकि सीन रियल महसूस हो सके ये बात तो 1999 माई फिल्म हम दिल दे चुके सरम के गाने की तडप तडप है गाने को सल्मान ने रहिकिस्तान में शूट किया था इस सौंग का एक हिस्सा ऐसा था जहां पो शही जुलसने की परवाग किया बगैर उसी पर लेट गई और सैट पर मौझूद लोगों से अपने उपर रेट डलवाया सल्मान का ये सैट सौंग इंस्परेशन बन गया और संजलीला भनसाली के करियर की दूसरी मुवी सोपरेट बन गई इस गाने को आज भी सल्मान के बहतरीन समरपड की वज़े से जाना जाता है सल्मान खान अपन भाईयों को फिल्म एंटी तो दिला सकते हैं मगर परदे पर उनके जीजा बन जाए ये हर किसी को हैरत्म डालने वाला है एक फिल्म के लिए सल्मान ऐसे ही हद तक चले गई जिसका नाम है प्यार किया तो डरना क्या इसमें सल्मान की जोड़ी काजौल के साथ बनी थी जबकि अर्वास काजौल के बड़े भाई बने थे अब सल्मान अपने ही सगे भाई के जीजा बन जाएं ये सोच कर वो शूटिंग के दोरान डरे हुए थी मगर किसी तरह उन्होंने इस सिचुएशन को हैंडिल किया बताया जा रहा है संजदत को एरॉल आफर किया गया था मगर उन्होंने मना कर दिया और बाद में कुछ और एक्टिर से बात की गई लेकिन आखिर में सल्मान ने अपने भाई को इस आफशन पर ग्रीन सिंगनल दिया गौर करने वाली बात ये है इससे पहले रियल भाई किसी मूवी में जीजा साले की भूमिका में नज़र नहीं आए थी सल्मान खान खुद को मूवी के लिए पूरी तरसे तयार रखते हैं फिर चाहे किसी भी हद तक कि उन्हों जाना पड़े सल्मान को रादे फिल्म की शूटिंग के लिए जब दिशा पाटनी के साथ किसिंग रोल करना था तो दिशा के मूँपर टेप लगाने का आइडिया उन्हों नहीं दिया था खास बात यह है कि श्टेप के बापजू सल्मान ने उनके लिफ्स को टच नहीं किया सल्मान को पता था कि अगर उन्होंने ऐसा किया तो उनका नो किसिंग बाला रूल ब्रेक हो जाएगा बताया जा रहा है किस नियम को पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा टेप भी सल्मान को नहीं लेने पड़े दिशा पाटनी को किसी तरह की दिक्कत भी उन्होंने नहीं होने दी और सल्मान का नो किसिंग बाला नियम भी पर करार रहा ये सब जानते हैं कि मूडी इंसान के लिए जिम करना बहुत मुश्किल होता है मगर सल्मान की डिक्शनरी में इस शब्द की कोई जगह नहीं सल्मान खन तेरे नाम की शूटिंग के दोरान खुद को उसके दार में इस तरह ढाल दिया कि बाकी एक्टिर्स उन से दूरी बना कर रखते थे तेरे नाम के लिए सल्मान को बेद ठका हुआ दिखना था इसके लिए उन्होंने देड़ घंटे के बरकाउट का प्लान किया वो जिम जाते और उसके बाद फिल्म के गेट अप में ढल जाते चुकि सल्मान को मूडी केरेक्टर करना था इसलिए उन्होंने शूटिंग के दोरान इसी तरह की कोशिस की बाकी को एक्टिर्स को समझा दिया था कि अगर थाकान और मूड अफसेट होने में कुछ उपर नीची हो जाए तो बुरा नहीं मानना क्योंकि राधे का इंटेंस होना तभी सफलो पाएगा दोस्तो मूवी के लिए सल्मान खान के इस उस्सह की क्या बाकी एक्टिर्स से तुलना की जा सकती है कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें